Hey guys welcome back to another video. तो गाइस आज की वीडियो में काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें होने वाली हैं और यहाँ पे दो मेरे पास रखे हुए हैं एम्पलीफायर के बोर्ड, ठीक है। और ये मतलब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि भाई कोई भी चीज़ हम सेल कर रहे हैं तो सामने वाला ले ले, उसके बाद उसको रिग्रेट फील नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हम इसके अंदर कुछ ऐसी जानकारियाँ देंगे जिससे कि भाई आपको कोई भी जो बोर्ड है इन दोनों में से, या फिर कोई भी आप सौ प्लस सौ बोर्ड का बोर्ड ख़रीद रहे हो तो आपको उन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है। कहीं से भी आप परचेज़ कर रहे हो भाई, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप मेरे से ही परचेज़ कर रहे हो, आप कहीं से भी परचेज़ कर रहे हो तो थोड़ा सा इन बातों का ध्यान रखें, ठीक है। क्योंकि भाई सबका अपना अपना फंडा होता है, सबकी अपने अपना प्राइस रेंज सबकी अलग अलग होती है, तो जिसको जहाँ से ठीक लगे वो वहाँ से परचेज़ कर सकता है। तो यहाँ पे मेरे पास रखे हुए हैं दो एम्पलीफायर बोर्ड, जिसके अंदर की एक है 200 वोल्ट स्टीरियो, यहाँ पे जिसके अंदर टू एस सी बावन सौ और टू एस ए उन्नीस तरतालीस के पेयर के साथ यहाँ पे रखा हुआ है। दूसरी साइड के अंदर रखा हुआ है T D S seven two nine four का बोर्ड, जो कि अभी हमने आ, कुछ महीने पहले ही इसको लॉन्च किया है। तो जितने भी भाई हैं जि, जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है चैनल, वो मतलब वीडियोस देखते रहते हैं, तो उनको कंफ्यूज हो रही थी कि भाई जो 200 वोल्ट स्टीरियो टू एस सी बावन सौ के साथ है वो वाला परचेज कर लें क्योंकि ये थोड़ा सा सस्ता है, और या फिर ये जो T D S seven two nine four वाला जो एम्पलीफायर बोर्ड है इसको परचेज करें, ये थोड़ा सा कॉस्टली है। तो बेटर कौन सा है, कौन सा सही रहेगा, या फिर मेरे पास इस तरीके के स्पीकर हैं तो उनके लिए बेटर कौन सा रहेगा, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। तो देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो ऑडियो फाइल बंदे होते हैं जिनको भाई क्रिस्टल क्लियर साउंड चाहिए होती है, एक एक बीट सुननी होती है, ठीक है, वो जाते हैं T D S seven two nine की तरफ। और जिसको भाई ज़्यादा आउटपुट चाहिए होती है, धूम धड़ाका चाहिए होता है, पार्टी वार्टी सिस्टम का हिसाब किताब जिसको चाहिए होता है कि मेरे को तो भाई बस हिलाना है सब कुछ, तो वो जाते हैं ट्रांजिस्टर बेस्ड एम्पलीफायर की तरफ, ठीक है। तो ये चीज़ तो आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि अगर आपको एक अच्छी क्वालिटी क्रिस्टल क्लियर साउंड चाहिए, एक बैलेंस जो साउंड होती है वो चाहिए है, तो आपको T D S seven two nine four पे जाना है। भले ही आउटपुट कम हो, लेकिन मेरे को एक बेस्ट आउटपुट चाहिए, बेस्ट साउंड चाहिए। आ, क्योंकि जो बंदे ज़्यादा देर तक साउंड सुनते हैं ना कम वॉल्यूम पे, ठीक है, उन बंदों के लिए यहाँ पे T D S seven two nine four रखा हुआ है। और जो बंदे भाई ज़्यादा देर तक सॉन्ग सुनते हैं ना, मतलब धूम धड़ाके के साथ, बेस जिसको ज़्यादा ही चाहिए होती है, ठीक है, बीट से जिसको कोई मतलब नहीं होता है, हिलाने से मतलब होता है, तो वो जाते हैं ट्रांजिस्टर बेस्ड एम्पलीफायर की तरफ, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर बेस्ड जो एम्पलीफायर है इसके अंदर आप जैसे तीस जीरो तीस यहाँ पर लिखा हुआ है, सप्लाई होगी तीस जीरो तीस की सप्लाई इसके अंदर आप दोगे, अगर आप पैंतीस जीरो पैंतीस भी दोगे तो भी ये चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोनों की अपनी अपनी क्वालिटीज़ हैं, जिसको ये पसंद आता है वो ये ले सकता है, जिसको ये आता है ये ले सकता है। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे इन दोनों की जो बनावट है वो किस तरीके की है, यहाँ से आप जो अपना पैसा है वो किस तरीके से बचा सकते हो।
ठीक है, वो चीज़ भी इसके अंदर डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। तो देखो यहाँ पे ये जो एम्पलीफायर है ये रखा हुआ है भाई जिसको 12 इंची के स्पीकर चलाने हैं, जिसके पास 12 इंची पड़े हुए हैं पहले से ही, या फिर 15 इंची भी ये झेल लेता है, कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है, क्योंकि हमने इसको टेस्ट कर रखा है, आप लोगों को पता है वीडियो में हम 15 इंच पे इसको टेस्ट करते हैं। लेकिन ये जो चीज़ है ना, ये बनी हुई है 8-10 इंच के जो आपके स्पीकर होते हैं ना, और स्पीकर्स में एक चीज़ खास ध्यान रखते हैं कि ओम, जो उसका रेजिस्टेंस होता है स्पीकर का, उसके पीछे लिखा होता है ना 8 ओम, 10, 4 ओम, 2 ओम, 16 ओम, तो इस तरीके से उसके पीछे उसका जो रेजिस्टेंस है वो लिखा होता है। तो इसके अंदर आपको जो स्पीकर का ओम है वो बिल्कुल मैच करके लगाना पड़ेगा। अगर बेटर है कि इस पे जैसे चौबीस जीरो चौबीस की मैक्सिमम एसी सप्लाई इसके अंदर हम दे सकते हैं, चौबीस जीरो चौबीस से ज़्यादा अगर हम इसके अंदर देंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। और चौबीस जीरो चौबीस की सप्लाई इस पे दे रहे हैं हम, तो आपका बनता है कि आप इस पे 8 ओम के स्पीकर यूज करें, ठीक है। अगर 4 ओम के भी यूज कर लो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर ये थोड़ा सा हीट करेगा और हीट होने की वजह से फिर ये बीच बीच में ट्रिप करेगा, मतलब बंद हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि जो आईसी है TDA7294 इसके अंदर थर्मल प्रोटेक्शन इनबिल्ट होती है, जैसे ये हीट करती है तो ये म्यूट हो जाती है। लेकिन ये जो चीज़ है इसकी अपनी क्वालिटी है, इसको आप कैसे भी पेल के रखो, जिसको जैसे चलाना है वो चला सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये इतना आसानी से उड़ता नहीं है। इस पे तीस जीरो तीस लिखा हुआ, आप इस पे पैंतीस जीरो पैंतीस लगा तो भी चलेगा, चालीस जीरो चालीस लगा दिया तो भी चलेगा, ठीक है। तो वो चीज़ होती है। अगर रफ एंड टफ के लिए चाहिए तो आप ये परचेज़ कर सकते हो। अगर आपको अच्छी क्वालिटी के लिए चाहिए और भाई देख देख के आप मतलब ऑडियो फाइल आपको नॉलेज है अगर चीज़ की कि किस तरीके से एम्पलीफायर को यूज करना है, तो आप ये वाला ले सकते हो। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप ट्रांजिस्टर में जा सकते हो। तो यहाँ पे आईसी और ट्रांजिस्टर का भी कंपेयर हो रहा है कि भाई आईसी लेनी चाहिए या ट्रांजिस्टर लेना चाहिए, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से दोनों में से कोई भी चूज़ करके ले सकते हो। अभी भाई न्यू ईयर चल रहा है तो काफ़ी बंदे बोल रहे थे कि भाई न्यू ईयर की सेल कब लाओगे, और मैंने पोल भी डाला हुआ था तो उसके अंदर 200 वोट स्टीरियो के बारे में लोगों ने चूज किया था भाई 200 वोट स्टीरियो पे सेल लेके आओ। तो यहाँ पे भर भर के आपको लोगों को डिस्काउंट भी मिल जाएगा इन दोनों पे। तो डिस्काउंट की भी बात करेंगे कितने रुपए का डिस्काउंट आप लोगों को मिल रहा है। तो उससे पहले इसकी जो बनावट है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो बनावट यहाँ पे आप देख सकते हो, एक पेयर 100 वोल्ट के आसपास आउटपुट देता है। अगर अच्छी पावर सप्लाई देते हो आप तो 120 वोल्ट तक भी ये जा सकता है। तो यहाँ पे जो पावर सप्लाई है इसमें 10,000 माइक्रो 50 वोल्ट के कैपेसिटर हैं, उसके अंदर 4 कैपेसिटर लगे हुए हैं जो कि सैंतालीस सौ तिरसठ वोल्ट के यहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है। और वोल्ट का तो ऐसा हिसाब किताब रहता है, वोल्ट तो जैसे तिरसठ वोल्ट वो है, 50 वोल्ट है, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वोल्ट का हो जाता है क्योंकि यहाँ पे तीस जीरो तीस ही लगना है, वहाँ पे चौबीस जीरो चौबीस ही लगना है, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन मेन चीज़ जो होती है वो होती है यहाँ पे प्रोटेक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसके अंदर जितनी प्रोटेक्शन जो भी लगवानी है वो आपको अलग से लगानी पड़ेगी, जैसे स्पीकर प्रोटेक्शन है या फिर प्रीएम्प सेक्शन है, ठीक है, या कुछ भी जो प्रोटेक्शन है आपको वो अलग से इसके अंदर से लगानी पड़ेगी। लेकिन ये जो है इसके अंदर जो I C A T D S seven two nine four उसके अकॉर्डिंगली सारी चीज़ें इसके अंदर पहले ही हमने सेट कर रखी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर जो प्रीएम्प है वो इनबिल्ट दिया गया है, और उससे भी बेटर चीज़ ये है कि यहाँ पे आप देख सकते हो जो टोन है यहाँ पे लगे हुए पोटेंशियोमीटर हैं, ये प्लास्टिक पैकेज के अंदर यहाँ पे हमने लगा रखे हैं, और ये जो है ये ईजिली ख़राब नहीं होते, ये सालों साल चलते हैं, ये बहुत मतलब इनकी कोई लाइफ है ही नहीं कि भाई कितना चल जाए, क्योंकि ख़राब जो होता है पोटेंशियोमीटर वो इसके अंदर जैसे धूल वगैरह घुस जाती है अंदर तो तब ख़राब होते हैं। तो इसके अंदर ये बेनिफिट है कि इसके अंदर जो प्रीएम्प सेक्शन है वो आपको इनबिल्ट मिलता है, और यहाँ की लो पास फिल्टर जो होता है एल पी एफ जो होता है सबवूफर के लिए, वो भी इसके अंदर इनबिल्ट आप लोगों को मिल जाता है। किसी को सबवूफर अटैच करना है दूसरे एम्पलीफायर से तो दूसरे एम्पलीफायर को इसके लो पास फिल्टर से आप चला सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नंबर आता है स्पीकर प्रोटेक्शन का। यहाँ पे आप देख सकते हो स्पीकर प्रोटेक्शन दी गई, स्टीरियो स्पीकर प्रोटेक्शन इसके अंदर हमने दी गई है। उसके बाद चार कैपेसिटर की पावर सप्लाई है, ब्रिज रेक्टिफायर सब कुछ है। मतलब कि ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है ये जो प्लग एंड प्ले वाला हिसाब किताब होता है ना, तो उस तरीके का ये एम्पलीफायर बोर्ड है। अगर आपको नॉलेज भी नहीं है तो भी इसको आप थोड़ा बहुत इजीली यूज कर सकते हो। आपको खाली क्या करना है, ट्रांसफार्मर लगाना है, इनपुट देनी है और आउटपुट ले लेनी है, ठीक है। बस ये हिसाब किताब है इसका, प्लग एंड प्ले। और ये वाला जो है भाई साहब, ये वाला जो रहेगा इसके लिए ट्रांसफार्मर है, स्पीकर प्रोटेक्शन है और प्रीएम्प है, या फिर आपको लो पास फिल्टर जो भी कुछ लगाना है वो सारी चीज़ें आपको अलग से इसके अंदर लगानी पड़ेगी और ट्रांसफार्मर से अलग अलग सप्लाई निकलवा के उनको चलाना पड़ेगा। लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, इसके अंदर खाली आपको चौबीस जीरो चौबीस देनी है, सारा का सारा जो बोर्ड है वो ऑटोमेटिकली रन करेगा। पावर सप्लाई जो है स्पीकर प्रोटेक्शन की अलग से देने की ज़रूरत नहीं है, जो प्रीएम्प है इसको अलग से देने की ज़रूरत नहीं है, तो सारी की सारी चीज़ें इसी के अंदर इनबिल्ट करी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अब चूज आपको करना है कि भाई आपको ट्रांजिस्टर बेस लेना है या फिर T D S seven two nine four लेना है। इन दोनों में से जो स्पेक्स है वो मैंने बता दिए कि भाई ये जो चीज़ है ये रफ एंड टफ के लिए है, ये है ऑडियो फाइल जो बंदे होते हैं भाई जिनको धीमी धीमी आवाज़ में अपना म्यूजिक सुनना होता है और वो सुनते रहते हैं, जिसको क्लैरिटी से मतलब होता है, धूं धूं से कोई मतलब नहीं होता, और जिसको भाई हिलाने से मतलब होता है वो इस तरीके का परचेज़ कर सकता है। तो रेट की मैं बात कर रहा था जो हमारी न्यू ईयर सेल है उसके बारे में, तो ये जो बोर्ड है ये अपना चौबीस सौ रुपये का होता था, तो इस पर अभी सीधा सीधा आपको मिल रहा है डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट।
ठीक है। इस पर डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट है, क्योंकि इसमें ज़्यादा डिस्काउंट हम दे नहीं सकते भाई, क्योंकि आप देख सकते हो सारी चीज़ें जो हैं कितनी प्रीमियम इसके अंदर लगी हुई है। उसके बाद ये भाई साहब आता है तो ये चौदह सौ रुपये का होता था, अब इस पे सीधा सीधा आप लोगों का दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ बारह सौ रुपये का, ठीक है। उसके बाद कैश ऑन डिलीवरी बंदे बोलते भाई कैश ऑन डिलीवरी कर दो, तो कैश ऑन डिलीवरी कोई कैश ऑन डिलीवरी नहीं, इन पे पेमेंट आपको पहले करनी पड़ेगी, उसके बाद जो ऑर्डर है वो आपके घर पे पहुंचेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।